C B S E Video Tutorials.
बच्चों, आज हम जानेंगे class six Hindi chapter first, जिसका शीर्षक है वो चिड़िया जो, जिसके राइटर हैं श्री केदारनाथ जी। बच्चों, अब हम इस कविता का सारांश जानेंगे। वो चिड़िया जो श्री केदारनाथ जी के द्वारा लिखा गया है। इस कविता में कवि ने नीले पंखों वाली छोटी चिड़िया के बारे में बताया है। नीली चिड़िया के रूप में केदारनाथ ने अपने स्वभाव को व्यक्त किया है। उन्होंने बताया है कि छोटी चिड़िया को अन्न से बहुत प्यार है। वो रुचि से दूध भरे ज्वार के दानों को खाती है। वह बहुत संतोषी है। छोटी चिड़िया वन में घूमकर अपने कंठों से मीठे स्वर में गाना गाती है। उसे एकांत में रहना पसंद है। वो उफनती नदी से पानी की बूंदों को चोंच में भरकर ले आती है। छोटी सी चिड़िया साहसी है और उसे स्वयं पर गर्व है। उसे नदी से बहुत प्यार है। वो चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे जूड़ी के दाने रुचि से रस से खा लेती है, वो छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। इस काव्यांश में कवि ने नीले पंखों वाली छोटी सी चिड़िया के बारे में बताया है। वो चिड़िया चोंच मारकर दूध भरे ज्वार के दानों को चाव से खाती है। उसे अन्न से बहुत प्यार है और वो संतोषी है। वो चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े मन बाबा की खातिर रस उड़ेल कर गा लेती है, वो छोटी मुंह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। इस काव्यांश में कवि ने बताया है चिड़िया अपने मुक्त कंठों से मधुर स्वर में गाती है। उसके सारे गीत अपने वन को समर्पित हैं। जहां वो रहती है उसे एकांत में रहना अच्छा लगता है। इस काव्यांश में कवि ने अकेले में खुशी से रहने का संदेश दिया। वो चिड़िया जो चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोलकर जल का मोती ले जाती है, वो छोटी गर्बीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। इस पंक्ति में चिड़िया ने अपने साहस का वर्णन करते हुए बताया है कि वो छोटी जरूर है परंतु साहसी है। वो जल से भरी नदी के बीच से भी पानी की बूंदों को चोंच में भरकर ले आती है। यह साहसिक काम करने पर उसे स्वयं पर गर्व है। चिड़िया को नदी से बहुत प्यार है। इस काव्यांश में कवि ने बताया है कि कठिन परिस्थितियों में भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए और उसका डटकर मुकाबला करना चाहिए। बच्चों, वो चिड़िया जो शीर्षक पाठ के कुछ परीक्षा उपयोगी प्रश्नों के उत्तर आपको अगले वीडियो में हम बताएंगे। अब हम कुछ कठिन शब्दों के अर्थ जान लेते हैं। जैसे जुंडी मतलब ज्वार की बालियां, रुचि से मतलब चाव से, कंठ मतलब गला, बूढ़े मन बाबा मतलब पुराना घना वन, रस उड़ेलकर मतलब मीठी आवाज, चढ़ी नदी मतलब जल से भरी, जल का मोती मतलब पानी की बूंदे, गर्वीली मतलब गर्व करने वाली।